सो हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से PW IIT JAM CSIR NET YouTube channel पर। क्या हाल चाल आप सभी लोगों के? सभी लोगों को नमस्कार। उद्गम सीरीज़ में आपका स्वागत है। उद्गम सीरीज़ में inorganic chemistry का जो पार्ट हम पढ़ रहे हैं उसमें मेन ग्रुप का एक और पार्ट हम देखेंगे और इसमें हम क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे ना, जो जो अलग अलग Concept है मेन ग्रुप के, उसके जो जो क्वेश्चन आए हुए हैं प्रीवियस ईयर में उनको जिक्र करेंगे, उनको देखेंगे किस तरीके से वो क्वेश्चन होंगे। ठीक है, तो आसपास के Concept भी है ना, क्वेश्चन के आसपास का Concept भी मैं आपको बताता हुआ चलूँगा कि उसके इर्द गिर्द और क्या आपसे पूछा जा सकता है, उस बातों को मैं आपको बताता हुआ चलूँगा। ठीक है भाई, चलिए तो आराम से देखिएगा, है ना, पहले खुद प्रैक्टिस करने की कोशिश करिएगा कि खुद आंसर करें एंड then आप आराम से सॉल्यूशन देखिए। पहला क्वेश्चन आपका जैसे ये सितंबर में आया था अभी 22 में, क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन क्या कहता है। इसमें इन्होंने कहा है कि इनमें से कौन सी रिएक्शन नहीं होती है ना। तो ये कहाँ पर ये क्वेश्चन था, ये किसका क्वेश्चन था, ये फॉस्फाजीन का क्वेश्चन था। फॉस्फाजीन जो Concept पढ़ाया जाता है उसका ये क्वेश्चन था। मैं आपको फिर भी सजेस्ट करूंगा कि आप मेन ग्रुप में, क्योंकि मेन ग्रुप क्या है, एक कुछ भी इसमें हो सकता है ना, कोई भी चीज़ कैसे भी, कोई भी रिएक्शन, कोई मतलब एक एक रिएक्शन रटने की बजाय, है ना, जैसे भाई कोई एक बोरोन उठा लिया या कोई एक गैलियम उठा लिया, एल्यूमिनियम उठा लिया, इंडीनियम उठा लिया, थैलियम, कुछ भी उठा लिया, इनकी रिएक्शन पढ़ने बैठे हो, याद करने बैठे हो, क्लोरीन की बैठे हो, सब कुछ याद करने बैठे हो, उसके बजाय आप कॉन्सेप्ट्स पे जाइए, क्योंकि Concept वाले जो क्वेश्चन होते हैं, जैसे टॉपिक्स पे जाइए कि भाई आपने पढ़ा, let suppose सबसे पहले आपने शुरू किया, अगर हम बात करें इनर्ट पेयर इफेक्ट आपने पढ़ा है ना, आप ऑक्सो एसिड पढ़ रहे हो, ठीक है, Concept पे जाइए, इनर्ट पेयर इफेक्ट आपने पढ़ा, ऑक्सो एसिड आपने पढ़े, ठीक है, बैक बॉन्डिंग, ब्रिज बॉन्डिंग, और फिर ये पढ़ने के बाद आपने हाइड्रोलिसिस रिएक्शंस देखी थोड़ी सी, उसके बाद आप बोरोन फैमिली में आपने बोरोन में बोराजीन देखा, डाइबोरेन देखा है ना, डाइबोरेन में डाइबोरेन के बारे में चीज़ें जानी, then बोराजीन जाना, then boron nitrogen compound जाने, ठीक है, इस तरीके से फिर आप आगे बढ़े। फिर आपको अब देखो जैसे ये बोरोन की कुछ बातें बैक बॉन्डिंग में आ चुकी होगी, कुछ बातें ब्रिज बॉन्डिंग में भी आ चुकी होगी, ठीक है, इस तरीके से फिर आप नाइट्रोजन कार्बन फैमिली में गए, कार्बन में आपने सिलिकेट्स वगैरह देखा, कार्बाइड्स देखे, आयनिक कार्बाइड्स इंपॉर्टेंट होते हैं। तो ये टॉपिक वाइज है ना, Concept वाइज जाने की कोशिश किया करो, रेदर देन एक एक एलिमेंट को रटने बैठने की कोशिश, वो तो कभी हो ही नहीं पाएगा, वो समुद्र है, और अगर हो भी गया एक बार पेपर से तैयारी करने से पहले, मगर फिर पेपर में वो अटेम्प्ट करने में आपको दिक्कत आएगी, इसलिए आप Concept से जाइए, है ना। कार्बाइड्स पढ़ लिया भैया, आयनिक कार्बाइड्स होती है, मेटेलिक कार्बाइड होती है और आपकी कोवलेंट कार्बाइड होती है। तो आयनिक कार्बाइड किस तरीके से, उसकी हाइड्रोलिसिस रिएक्शन क्या होती है, कब वो सी एच फोर देगा, कब वो सी टू एच टू देगा, है ना, कब वो प्रोपाइलिन देगा, ये रिएक्शंस पढ़ ली, ठीक है। फिर उसके बाद सिलिकेट्स पढ़ लिया, सिलिकेट्स में से एक क्वेश्चन बन सकता है, बहुत आराम से बन सकता है। इस तरीके से आगे गए नाइट्रोजन फैमिली में आपने नाइट्रोजन के ऑक्साइड देख लिए, then आप फिर फॉस्फोरस देखने गए, फॉस्फोरस के आइसोटोप्स, वो आइसोटोप कह रहा हूँ, एलोट्रोप्स आपने देख लिया है ना, रेड वाइट और ये ब्लैक फॉस्फोरस। देन उसके बाद आपने फॉस्फोरस में फॉस्फाजीन देख लिया, ठीक है। अब फॉस्फाजीन से आपको क्वेश्चन दिख गया, तो अगर आपने Concept वाइज देखा होगा तो आपको ये समझ में आया होगा कि ये क्वेश्चन फॉस्फाजीन का है रेदर देन फॉस्फोरस की कोई भी रिएक्शन लिख रखी है, ऐसा नहीं है। ये टॉपिक फॉस्फाजीन का है। फॉस्फाजीन की सिंथेसिस होती है इस, अगर हम इसकी सिंथेसिस की बात करें, फॉस्फाजीन की सिंथेसिस, फॉस्फाजीन की बेसिक जो रिपीटेड यूनिट होती है वो ये होती है N double bond P C L C L, इस तरीके से। सी एल को आप हेलोजन भी कह सकते हो, कोई भी हेलोजन भी हो सकता है, ठीक है, कोई भी हेलोजन भी हो सकता है। ये एक बेसिक यूनिट होती है जो बार बार रिपीट हो रही होती है, ठीक है। तो अगर हम इसकी सिंथेसिस की बात करें, इसकी सिंथेसिस कैसे होती है भाई, फॉस्फरी फॉस्फाजीन की सिंथेसिस कैसे होती है, ये आप यहाँ पर एक लेट सपोज आपने ले लिया पी सी, आपने ले लिया पी एक्स फाइव ले लिया, ठीक है, एंड देन या फिर आप पी एक्स फाइव ले रहे हो और फिर आपने यहाँ पर ले लिया क्या N N H four X, ठीक है, और ये आपको दे देगा क्या एन पी सी एल टू। ये लिखवाई जाती है, जब भी ये पढ़ाया जाता है तो फॉस्फाजीन की सिंथेसिस आपको लिखवाई जाती है, ये बात ध्यान रखना, फोर एन एच सी एल, ठीक है। मगर इसमें एक चीज ध्यान रखना, ये आपका पी बी आर फाइव बन जाएगा अगर आप यहाँ पर लेते हो, अगर आप यहाँ पर लेते हो N P C L five, N P C L five लेते हो और आप यहाँ पर ले लिया, मान लो आपने N N H four C L ले लिया, तो यहाँ पर इधर अगर आपने ऊपर एक्स लिखा है तो यहाँ पर भी आपको एक्स ही लिखना पड़ेगा ना, तो यहाँ पर भी आपने क्या पढ़ा एन पी एक्स टू यहाँ पर आपने पढ़ा, ठीक है। तो इधर आप क्या लिखोगे, इधर आप लिखोगे एन पी सी एल टू और यहाँ पर एन, ठीक है, और यहाँ पर आपने लिख दिया फोर एन एच सी एल, ठीक है, यहाँ पर एक्स ही लिखा जाएगा ऊपर। तो ये चीज़ें तो पॉसिबल है, ये रिएक्शन पॉसिबल है, बट ध्यान रखना कि इस वाले में, इसकी सिंथेसिस में, जैसे ये इसकी सिंथेसिस की एक रिएक्शन है, यहाँ पर ये रिएक्शन पॉसिबल नहीं है कि आप एन पी एफ फाइव ले लो, एन पी एफ फाइव ले लो और आप यहाँ से N N H four F आपने ले लिया और फिर आपने बना लिया क्या N P F two N. ये पॉसिबल नहीं है, ये पॉसिबल नहीं है, ये रिएक्शन नहीं जाती है। क्यों? क्योंकि ये एक स्टेबल होता है, है ना, ये क्या होता है, स्टेबल होता है। तो यानी कि सर फिर फ्लोरीन के फ्लोरीन के यूज करते हुए हम फॉस्फाजीन बना ही नहीं सकते? नहीं भाई, बिल्कुल बना सकते हैं। जैसे कि भाई मान लो आपके पास इस तरीके से आपने P three N three C L six लिया है ना, भाई एन पी सी एल टू था ना, एन पी सी एल टू को उसके आगे अगर आप तीन लिख दोगे तो वो इस तरीके से ये ही जर्नल सबसे ज़्यादा देख के जाने वाली फॉस्फाजीन आपको यही दिखेगी। ये ले लिया, ठीक है, ये बन जाएगा उस सिंथेसिस से, ये बन जाएगा। आपने ले लिया P three N three B R six ले लिया, ये भी उस सिंथेसिस से बन जाएगा। मगर P three N three F six कैसे बनेगा? तो P three N three F six कैसे बनेगा भाई? आप इसमें क्या डालोगे, एन ए एफ डालोगे, एन ए एफ डालोगे तो यहाँ पर देखो भाई बेंजीन क्या करता है, बेंजीन आपको इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन देता है, बोराजीन आपको इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन देता है, और फॉस्फाजीन आपको क्या देता है, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन देता है। तो यहाँ पर क्या होगा, ये न्यूक्लियोफाइल है, फ्लोरीन न्यूक्लियोफाइल है, इसको सब्स्टिट्यूट कर देगा और यहाँ पर आपका P three N three F six बन जाएगा। तो पी फ्लोरीन का यूज करते हुए भी आप फॉस्फाजीन बना सकते हो, ऐसी बात नहीं है कि वहां पर फॉस्फाजीन नहीं बनेगा, वहां पर भी बनेगा, बट ध्यान रखना कि वहां पर जो फॉस्फाजीन बनेगा वो इस मेथड से डायरेक्ट नहीं बन सकता, ठीक है। तो अब इन्होंने कहा है कि रिएक्शन कौन सी होकर नहीं हो सकती, आइए देखते हैं। देखो भाई, ये मैंने आपको कहा कि फ्लोरी ये जो फ्लोरीन का फॉस्फाजीन है वो सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होकर बनता है, तो ये रिएक्शन सब्स्टिट्यूशन हो रही है, यहाँ पर हो रही है, तो ये बन सकती है। मैंने कहा कि क्लोरीन का फॉस्फाजीन अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर तो बन जाएगा, ये वाला बन जाएगा, बट ये पॉसिबल नहीं है, नॉट पॉसिबल, ये रिएक्शन आपकी पॉसिबल नहीं है, ये रिएक्शन नॉट पॉसिबल। तो आंसर क्या आएगा, कौन सी रिएक्शन पॉसिबल नहीं है, डी ऑप्शन, मतलब कि सी ऑप्शन यहाँ पर ठीक हो जाएगा कि थर्ड रिएक्शन पॉसिबल नहीं है। देखो भाई, आ, आपको पेपर में जब आप पेपर दोगे तो आपको वहाँ पर जिसने भी दे रखे हैं पेपर दे रखे हैं तो वहाँ पर एक्सपीरियंस से ही ये बात बोल रहा हूँ कि अगर आपको पेपर के क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं मेन ग्रुप टॉपिक से, तो आप पूरा पूरा एक एक एलिमेंट को रटने की बजाय उसकी एक एक, कई लोग तो उसका वो भी एबंडेंस कि भाई वो कितना प्रतिशत इस फॉर्म में पाया जाता है कितना, इसको भी याद करके हुए बैठे हैं, मगर वो चीज़ें फिर पेपर में अटेम्प्ट नहीं, क्योंकि उस टाइम ना फिर ये रहता है यार हल्का सा भी डाउट हो गया ना तो वो अटेम्प्ट नहीं हो पाती। इसलिए कॉन्सेप्ट वाइज जाओ, और कॉन्सेप्ट वाइज भी अगर अपन जाते हैं ना तो इतने सारे कॉन्सेप्ट पढ़ाए जाते हैं, मैं खुद इतने सारे कॉन्सेप्ट पढ़ाता हूँ कि लगभग पूरा मेन ग्रुप वहीं पर कवर हो जाता है, है ना। बहुत सारे कॉन्सेप्ट, जैसे अभी हमने पहले जिक्र किया, पीछे अभी हमने इससे पहले मैंने आपको बताया है ना, वो कॉन्सेप्ट के थ्रू जाओगे तो आपको फायदा मिलेगा, ठीक है, कवर होंगी चीज़ें, ठीक है। जैसे अब ये अगला क्वेश्चन है, उससे भी पहले एक और क्वेश्चन था हमारा, अच्छा यही है, ठीक है, ये क्वेश्चन है हमारा। अब ये क्वेश्चन कहाँ पर आता है, ये क्वेश्चन आपके पास आता है किधर, जब दूसरा टॉपिक पढ़ाया जाता है ऑक्सो एसिड, है ना, ऑक्सो एसिड में सारा कवर करवा दिया जाता है ये सारी बातें, ठीक है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं आती। सबसे बड़ी बात है फिर आप अटेम्प्ट करने जा सकते हो, आपको उस टाइम कॉन्फिडेंस आएगा। ये कह रहा है कि peroxy disulphuric acid and dithionic acid के ऊपर कुछ बातें करी है, ठीक है। तो आइए थोड़ी सी बात कर लेते हैं। एक तो पहले तो जर्नल बात करते हैं, जो सल्फर के जो जर्नल आपको ऑक्सो एसिड मिलते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर जब मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट में कोई चीज़ होती है, जब कोई चीज़ मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट में होती है, जैसे मान लो आपने एच टू एस ओ फोर लिया, उसमें से आपने एक ऑक्सीजन कम कर दिया तो यहाँ पर क्या बना, H two S O three बन गया, ठीक है। ये जो प्लस फाइव, अगर कोई मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट में है तो उसके लिए आप क्या यूज करते हो, उसके लिए आप सल्फ्यूरिक एसिड यूज करते हो। उसके लिए आप क्या करते हो, सल्फ्यूरिक एसिड आप यूज करते हो, उसके लिए आप सल्फ्यूरिक एसिड यूज करते हो, ठीक है। फिर अगर आप इधर आ रहे हो, इधर आ रहे हो तो इसके लिए आप अगर मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट से आप एक ऑक्सीजन कम कर रहे हो तो जो बनेगा उसके लिए उसको आप क्या कहोगे, सल्फ्यूरस एसिड आप उसको कहोगे। उसको आप क्या कहोगे, सल्फ्यूरस एसिड आप उसको कहोगे, ठीक है। चलो ये तो बात हो गई है। मान लो आप इसका क्या करवाते हो, पायरोलिसिस करवाते हो। पायरोलिसिस मतलब हीट करके पानी निकालना उसमें से होता है। पायरोलिसिस हमेशा इसका कैसे होगा, दो मोली, जैसे आपको सल्फ्यूरिक एसिड का पायरोसिस करवाना है तो दो मॉलिक्यूल ऑफ सल्फ्यूरिक एसिड जुड़ेंगे, उसमें से एक H2O निकलेगा, तो यहां पर क्या बनेगा, यहां पर बनेगा H two S two O seven बनेगा। इसको बोला जाता है पायरोसल्फ्यूरिक एसिड। इसको क्या बोला जाता है, पायरोसल्फ्यूरिक एसिड, ठीक है। देखिएगा भाई, पायरोसल्फ्यूरिक एसिड आपका क्या हो गया, ये हो गया आपका H two S two O seven आपका हो गया क्या, पायरोसल्फ्यूरिक एसिड। यही था भाई हमारा, है ना, यही था, यही आया था पीछे H two S two O seven हमारे पास हो गया। दो सल्फर हैं, चार ऑक्सीजन, चार हाइड्रोजन थे, मगर दो, दो हाइड्रोजन निकल गए, ठीक है। तो ये आपका बना पायरोसल्फ्यूरिक एसिड, पायरोसल्फ्यूरिक एसिड आपने इसको कहा, ठीक है। अब पायरोसल्फ्यूरिक एसिड में अगर मैं बात करूं, पायरोसल्फ्यूरिक एसिड में यहाँ पर क्या है, ये सल्फर है, इसका स्ट्रक्चर कुछ ऐसा रहता है, सल्फर है और यहाँ पर ऑक्सीजन, यहाँ पर ऑक्सीजन, यहाँ पर सल्फर, यहाँ पर ऑक्सीजन, यहाँ पर ऑक्सीजन, और ये इस तरीके से अगर हम बात करें पायरोसल्फ्यूरिक एसिड, ठीक है, एक ऑक्सीजन यहाँ पर और आएगा, नहीं तो आप इस तरीके से लिखोगे पायरोसल्फ्यूरिक, तीन यहाँ पर हो गए, एक ये रहा और एक ये रहा, ठीक है। ये इस तरीके से आपके पास आएगा। ये होगा आपका क्या, पायरोसल्फ्यूरिक एसिड, ठीक है। ये होगा क्या आपके पास, पायरोसल्फ्यूरिक एसिड। अगर आप इसमें, है ना, इसमें आप क्या कर रहे हो, ये क्या हो गया, एक ऑक्सो लिंकेज हो गया। अगर आप इसमें एक ऑक्सीजन डाल देते हो तो ये बनता है क्या, H two S two O eight, ठीक है। और इसको बोला जाता है क्या, पर ऑक्सो डाईसल्फ्यूरिक एसिड। इसको बोला जाता है क्या, पर ऑक्सो डाईसल्फ्यूरिक एसिड आप इसको बोल देते हो, पर ऑक्सो डाईसल्फ्यूरिक एसिड। और यहाँ पर आपके पास क्या होगा, पर ऑक्सो डाईसल्फ्यूरिक एसिड में इधर आपके पास क्या बनेगा, यहाँ पर ये सल्फर है, ये ऑक्सीजन है, ये ऑक्सीजन है, यहाँ पर OH है, यहाँ पर O, O, यहाँ पर सल्फर है, और ये इस तरीके से आपका क्या बनेगा, पर ऑक्सो डाइसल्फ्यूरिक एसिड, ठीक है, पर ऑक्सो डाइसल्फ्यूरिक एसिड आप इसको बोलोगे। क्लियर है भाई? ठीक है। देखो भाई जब क्या होता है एक्चुअली में, अगर आप यहाँ पर देखो है ना, आ, इसके अगला एक तो ये आपसे पूछा था परोक्सो डाइसल्फ्यूरिक एसिड पूछा था, तो ये परोक्सो डाइसल्फ्यूरिक एसिड है। तो परोक्सो डाइसल्फ्यूरिक एसिड में कितने होते हैं, टू परोक्सो डाइसल्फ्यूरिक एसिड में वन ओ एच बॉन्ड होता है, ठीक है, एक ओ एच बॉन्ड होता है। अगर हम बात करें एक सल्फर के ऊपर कितना है, एक ओ एच बॉन्ड है, एक सल्फर के ऊपर कितना है, एक ओ एच बॉन्ड है, ये बात ध्यान रखना, एक सल्फर के ऊपर एक ओ एच बॉन्ड है। और अगर हम डाईथायोनिक एसिड की बात करें, डाईथायोनिक एसिड अब क्या है, देखो भाई सल्फर के नॉन जनरल ऑक्सीडेशन स्टेट भी होते हैं, है ना। सल्फर के अगर मैं नॉन जनरल ऑक्सीडेशन स्टेट की बात करूं, नॉन जनरल ऑक्सीडेशन स्टेट की अगर मैं बात करता हूं तो यहाँ पर दो चीज निकल कर आती है, एक प्लस फाइव में भी ये शो करता है एसिड और एक प्लस थ्री में। जनरल में तो चलो वो हो गया, प्लस सिक्स प्लस फोर में वो शो करेगा, मगर नॉन जनरल में वो इस तरीके से शो करता है। और इसको आप कहते हो थायोनिक सीरीज, थायोनिक सीरीज आप इसको कहते हो, ठीक है, और इसको आप कहते हो थायोनस सीरीज, थायोनस सीरीज आप इसको कहते हो। इसका फॉर्मूला जनरली ये रहता है S two S N O six और इसका रहता है H two S N O four, ठीक है। जैसे कि भाई आपको डाईथायोनिक एसिड उसने कहा है तो डाईथायोनिक एसिड ऐसा रहेगा, ये रहा ओ एच, सल्फर रहेगा और फिर एस ओ एच, मगर वो आपको क्या कह रहा है, डाईथायोनिक एसिड कह रहा है, तो फिर ये इधर कोई सल्फर नहीं रहेगा। अगर मान लो ट्राई कह रहा होता तो एक तीन सल्फर ले लेते, यहाँ पर ये डाई हो जाएगा, ठीक है भाई, इस तरीके से हो जाएगा। और अगर थायोनस एसिड की बात करें तो ये यहाँ पर है एस है और ये ओ एच है, ठीक है, यहाँ पर एस आएगा, यहाँ पर ओ और यहाँ पर ओ एच, और इधर क्या आएंगे आपके पास, लोन पेयर यहाँ पर आएंगे, ठीक है। तो अगर आप बात करो डाईथायोनिक एसिड ये हो गया, वो डाईथायोनिक, इधर भी सल्फर आएगा भाई, इधर भी सल्फर आएगा, यहाँ पर लिख लो आप डाईथायोनिक एसिड अलग से, पीछे लिख लो आप। ये तो हो गया आपका परोक्सी डाइसल्फ्यूरिक एसिड, इसको हटा दो, ये पायरोसल्फ्यूरिक एसिड था, इसको हटा दो भाई, वो हो गया आपका परोक्सो डाइसल्फ्यूरिक एसिड। और यहाँ पर आप क्या ले रहे हो, डाईथायोनिक एसिड, क्या ले रहे हो, डाईथायोनिक एसिड आप ले रहे हो। तो डाईथायोनिक एसिड क्या हो जाएगा आपका, हो जाएगा H two S two O six हो जाएगा, और वो इस तरीके से देखेगा sulphur oxygen O H sulphur oxygen oxygen O H. तो यहाँ पर भी क्या है, एक ओ एच है और इधर भी एक ओ एच है। तो एक बार ऑप्शन दोबारा पढ़ते हैं, each of these has two O H bond, नहीं भाई, peroxo disulphuric has one O H bond and dithionic has two O H bond, नहीं भाई, परोक्सो Sulphuric acid has two OH bond and dithionic acid has one OH bond, each of these has only one OH bond. तो हम मतलब इसके ऑप्शन के पास जाएंगे कि भाई दोनों के पास दो दो OH बॉन्ड है, क्योंकि यहाँ पर दोनों के पास ही वही, आ, क्योंकि यहाँ पर ऐसा कुछ लिख नहीं रखा कि एक सल्फर को देखना है, यहाँ पर द करेक्ट स्टेटमेंट देखनी है, पूरे मॉलिक्यूल को देखना है। तो परोक्सी डाइसल्फ्यूरिक एक पूरा मॉलिक्यूल ले रखा है, परोक्सी डाइसल्फ्यूरिक के पास वन OH बॉन्ड है, या each of this only has one OH bond, तो वो भी हम सही नहीं कर सकते क्योंकि भाई यहाँ पर आपको दिख रहा है इसके पास भी दो OH है, पूरे मॉलिक्यूल दिख रहा है ना, पूरे एक सल्फर की वहां पर बात नहीं हुई है तो पूरे मॉलिक्यूल का ही लेना पड़ेगा। इधर भी दो OH है और इधर भी दो OH है, तो यहाँ पर आप क्या कहोगे, दोनों के पास दो दो OH बॉन्ड है। ऑक्सा एसिड से आते हैं क्वेश्चन, खासकर ये थायोनिक एसिड से। जैसे इससे एक और क्वेश्चन भी आया हुआ है, अभी दिखेगा आगे। आ, पहले एक बार ये देख लो, है ना, ये तो बहुत इजी मानेंगे अगर हम ऑर्गेनोमेटलिक्स भी पढ़कर गए हैं और हम अगर मेन ग्रुप भी पढ़कर गए हैं, उसमें मेन ग्रुप में बोरेन्स अगर हमने देखे हैं, कोई मेन ग्रुप नहीं भी पढ़ता तो उसमें ऑर्गेनोमेटलिक्स में भी ये बोरेन्स कवर करवा दिए जाते हैं ताकि ये छोटे से क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कर लो। इनके स्ट्रक्चर के बारे में यहाँ पर आता है ना, जैसे ये अपन इस तरीके से पढ़ते हैं, B N H N minus two होगा तो उसको आप क्लोजो कह दोगे, ठीक है, फिर अगर माइनस फोर होगा तो नीडो कह दोगे, ठीक है, देन माइनस सिक्स होगा तो एरकैनो कह दोगे, ठीक है, एंड देन आप माइनस एट होगा, B N H N minus eight होगा तो आप उसको क्या कह दोगे, हाइपो कह दोगे, ठीक है। इस तरीके से हमने चीज़ें पढ़ी है। तो अगर इसको कैसे करना होता है, जैसे बी फोर एच टेन है, बी फोर एच टेन आपके पास है, अगर आप क्या करोगे बी फोर एच टेन को, बी फोर एच टेन को यहाँ से बी फोर एच फोर और यहाँ पर सिक्स नेगेटिव यहाँ पर लिख दोगे तो ये क्या बनेगा, एराकेनो बन जाएगा, ठीक है, एराकेनो बन जाएगा। और वो तो आपको माइनस टू पहले ही दिख रखा है, यानी कि क्लोज हो, तो इन दोनों के बेस पे जज हो रहा है भाई, ये नीडो और ये गया, ठीक है, एराकेनो क्लोज हो, एराकेनो क्लोज हो। फिर यानी कि तीसरा भी अगर अपन कर लें तो भी बात बन जाएगी। तो यहाँ पर क्या होगा, बी टेन एच फोर्टीन होगा, ठीक है, बी टेन एच फोर्टीन होगा, तो आप इसको क्या लिख सकते हो, B ten H ten minus four, और माइनस फोर वाला क्या बनेगा, नाइडो बनेगा, यानी कि थर्ड ऑप्शन इसका सही होगा। बट फिर भी एक बार इसको ऊपर वाले को देखते हैं। ये जो मेटलोबोरेंस है कि मेटल भी आ जाए और एक और लिगेंड भी आ रहा है, इनको कैसे करना है, तो इनको अलग से पहले उतारना है, इसको साइड में लो, पहले तो ले लिया जी इसको साइड में, यहाँ पर M N C O four है ना, इसे Concept सीख लोगे, H three B three H eight, तो ये बोरेंस हो गया, तो बोरेंस का पार्ट हो गया। इसको अलग से उतारो, इसको यहाँ पर पकड़ो अलग से, इसको उतारा नीचे कि भाई तू अलग आ, ठीक है जी अलग आ गए भाई। अब इसका वैलेंस इलेक्ट्रॉन काउंट करो, है ना, जो आप जिसे आप टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन भी कहते हो, जो भी आप वैलेंस इलेक्ट्रॉन इसके गिनो, ठीक है। तो वहां पर आप इसकी वैलेंस इलेक्ट्रॉन काउंट, है ना, VEC, इसको वैलेंस इलेक्ट्रॉन गिन रहे हैं जैसे आप गिनते हो वैसे।
एम एन है डी फाइव एस टू यानी कि सात। लीगेंड सी ओ कितना कंट्रीब्यूट करता है, दो करता है, तो यहाँ पर कितना है सी ओ, यहाँ पर है कितना, चार है, तो यहाँ पर कितना आया ये आठ और सात, कितना आया सात प्लस आठ कितना आ गया जी, पंद्रह आ गया, ये आ गया पंद्रह। पंद्रह अब आइसोलोबल होता है पांच वाले से। अगर आप कोई ट्रांजिशन मेटल का कंपाउंड ले रहे हो तो वो हमेशा 18 इलेक्ट्रॉन रूल फॉलो करने जाएगा, और अगर कोई पी ब्लॉक का आप ले रहे हो तो वो एट रूल यानी कि ऑक्टेट रूल पूरा करना चाहेगा। तो पंद्रह वाले को भी तीन की जरूरत पड़ेगी, पांच वाले को भी तीन की जरूरत पड़ेगी, तो हम कह सकते हैं पंद्रह वाला पांच से आइसोलोबल होता है। और यहाँ पर फिर हम कह सकते हैं कि भाई अगर पांच की बात आ रही है तो आप उसको बी एच टू लिख सकते हो, क्योंकि बी एच टू को भी यहाँ पर बी एच टू के पास क्या है, तीन है, तीन प्लस दो, जैसे नाइट्रोजन अगर आता है कभी कभी इनमें कार्बन आता है तो आप बी एच ले लेते हो, नाइट्रोजन आता है तो बी एच टू ले लेते हो। तो यहाँ पर आप क्या लोगे, यहाँ पर आप लोगे बी एच टू ले लोगे इसकी जगह, और यहाँ पर ये क्या हो जाएगा बी थ्री एच एट यहाँ पर हो जाएगा। तो ये आपके पास क्या बन जाएगा, ये आपके पास बन जाएगा बी फोर एच टेन बन जाएगा। और इसको अब आप क्या कर दोगे, B four H four minus six, minus six करने पे ये क्या आ जाएगा, एरेक्नो आ जाएगा, और हमारा एरेक्नो ही आ रहा है। तो ये थर्ड ऑप्शन क्या हो जाएगा भैया, सही उत्तर हो जाएगा। कहने का सार ये है, वैसे तो हमेशा एलिमिनेट करने की देखना, एक क्वेश्चन देखोगे तो दूसरा अपने आप एलिमिनेट हो रहा होगा, एक चीज जानोगे तो दूसरी एलिमिनेट हो रही होगी, बट उससे भी सही तरीका ये रहता है, आ, मतलब ये तो है ही ऑब्वियसली एलिमिनेट करना ही करना है, है ना, एलिमिनेट करना ही करना है, इसमें सही तरीका गलत क्या है, सॉरी एलिमिनेट करना ही है कि भाई ये दो इन दोनों से बन रहा है तो इन दोनों को एलिमिनेट कर दिया। अगर किसी को तीसरा ये दिखकर इसको देखकर क्वेश्चन छोड़ने की बजाय पहले देख लेना, बस ये कहने का मेरा मतलब था। आगे चलते हैं, अलग अलग रैंडम रैंडम क्वेश्चन है तो आराम से देखते चलो। ये भी नेट का क्वेश्चन है और ये आ, साल मुझे याद नहीं है, मगर ये करंट में ही है, twenty one twenty twenty two या इसी का ही है, पता नहीं कब का है, एक बार देख लो। एक चीज इसमें ना जो अक्सर गलती हो जाती है कि भाई आ, जैसे हमने कहा डाइथायोनिट और डाइथायोनेट आयन है, ठीक है, एक हमने कहा कि डाइथायोनिट है, ठीक है, और एक है हमारे पास क्या, डाइथायोनेट है, ठीक है। और अभी आपने पीछे पढ़ा था कि आपके पास सीरीज कौन कौन सी होती है, आपके पास होती है एक थायोनिक सीरीज और एक थायोनस सीरीज। थायोनिक में वो प्लस फाइव में रहता है, प्लस फाइव में रहता है, और थायोनस में वो प्लस थ्री में रहता है, ठीक है, ये हमने देखा। तो हम क्या कर देते हैं, हमें एक मतलब मैं ये नहीं कह रहा सब कर देते हैं, बट एक ऐसी गड़बड़ हो सकती है, है ना, एक ऐसी गड़बड़ हो सकती है कि हम ये समझ लें कि भाई थायोनिक एसिड से, है ना, जैसे इट लिखा हुआ है तो हम ये समझ सकते हैं कि थायोनिक एसिड से ये बन रहा है, जबकि नहीं भाई, जो डाइथायोनिट होता है वो थायोनस एसिड से बनता है, वो डाइथायोनस एसिड से बनेगा। और जो डाइथायोनेट होगा वो किससे बनेगा, वो किससे बनेगा, ध्यान रखना, वो किससे बनेगा, वो बनेगा डाइथायोनिक एसिड से, ठीक है। ये बात आपको ध्यान रखनी पड़ेगी भैया, डाइथायोनिक एसिड से डाइथायोनेट बनता है, ये लिख लो, क्योंकि ऐसा क्वेश्चन एक बार जैम में भी देखा गया, इट और एट के ऊपर कंफ्यूजन हो गया था और अटेम्प्ट नहीं हो पाया। थायोनिक एसिड से थायोनेट बनता है, ये बात ध्यान रखना, थायोनस से थायोनिट बनता है, ठीक है। अगर हम उसकी एनायन की बात करें, क्या है सर इसका मतलब क्या है, जैसे हमें मान लो इसको, इसको समझते हैं कि ये कैसे बना होगा। तो ये पहले डाइथायोनिक एसिड था, डाइथायोनिक एसिड मतलब थायोनिक एसिड का नाम होता है H two S N O six, मगर यहाँ पर अगर आपका डाई है तो यहाँ पर H two S two O six हो गया, और यहाँ पर आपने लिख लिया इस तरीके का स्ट्रक्चर यहाँ पर ये हो गया, ठीक है। ये स्ट्रक्चर यहाँ पर ओ एच और यहाँ पर सल्फर, ये ओ एच, यहाँ पर ये ओ और ये ओ एच, क्लियर है जी। ये क्या हो गया, ये है डाइथायोनिक एसिड। अगर मैं इसका डाइथायोनेट, ये तो हो गया डाइथायोनिक एसिड, ठीक है। अगर मैं क्या करूं, इसके हाँ, हाइड्रोजन को हटा दूं, ठीक है, इसके हाइड्रोजन को हटा दूं और मैं ये बना दूं S two O six two negative, तो यहाँ पर क्या बनेगा, यहाँ पर क्या बनेगा, यहाँ पर बनेगा सल्फर, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन और ओ नेगेटिव, और यहाँ पर सल्फर, ये ऑक्सीजन, ऑक्सीजन, ये ओ नेगेटिव, ठीक है। तो यहाँ पर ये बनेगा आपका डाईथायोनेट, है ना। ये जो है, ये जो आपने अभी बनाया है ये है डाईथायोनेट, क्योंकि ये डाईथायोनिक एसिड से बना है, ठीक है। जैसे इसका रेफरेंस भी मैं लेकर आया हूँ, हाउस क्राफ्ट में यहाँ पर लिखा हुआ है। देखो भाई, यहाँ पर ये, ये लाइन पढ़ो, Dithionic acid is another sulfurous oxa acid that is only known in aqueous solution in which it behaves as strong acid or in the forms of salt containing the dithionate। यानी कि यहाँ पर सीधा सीधा आपको क्लियर हो रहा है कि डाईथायोनिक, ये हाउस क्राफ्ट का है, डाईथायोनिक से डाईथायोनेट बनता है। S two S two O six से क्या बनेगा, S two O six two negative, और हमने भी वही किया है, S two S two O six two negative ही बनाया है, हमने भी वही किया है, एस टू एस टू। ये क्या हो गया आपका, ये हो गया डाईथायोनेट, ये हो गया, ये क्या हो गया, डाईथायोनेट। क्लियर है जी, इतनी बात यहां तक क्लियर है तो आगे आप वीडियो, मतलब अगर नहीं क्लियर है तो एक बार दोबारा इसको सुनो, इसको दोबारा सुनो, फिर इधर आओ, ठीक है। अगर क्लियर है तो यहाँ पर आ जाओ। यहाँ पर अब क्या होगा, आ, पहले आपका आ, ये रहा होगा कि भाई एस टू, पहले आपके पास क्या रहा होगा, S two S two O four रहा होगा थायोनस में, थायोनस में ये रहा होगा, ठीक है, थायोनस में ये रहा होगा, ये प्लस थ्री में रहता है, इधर प्लस थ्री रहता है और इधर प्लस फाइव रहता है, इक में प्लस फाइव रहता है, ठीक है, इक में प्लस फाइव रहता है, हमने किया है पीछे, देखो भाई इक और अस, इक में प्लस फाइव यहाँ पर रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका S two S two O four होगा और इसका स्ट्रक्चर क्या रहा होगा, इसका स्ट्रक्चर इस तरीके से रहता है, X oxygen O H lone pair sulphur oxygen O H और लोन पेयर, ठीक है। इससे आपने क्या बनाया, इससे आपने दोनों हाइड्रोजन निकाल दिए और यहाँ पर क्या बना दिया, S two O four two negative, और ये क्या बन गया, ये बन गया आपका sulphur oxygen O negative lone pair sulphur oxygen O negative और लोन पेयर। ये जो है ये अब क्या है, डाईथायोनिट है, ये जो है वो है क्या, डाईथायोनिट आयन। इसका भी एग्जांपल मैं आपको रेफरेंस दिखा देता हूँ। डाईथायोनस एसिड दिख रहा है S two S two O four, show the structure of dithionous acid, पीछे ऊपर दिया हुआ था। Dithionite is prepared by the reduction of this sulphide in aqueous solution, और ये रहा आपका डाईथायोनिट है ना, uh, जिसका स्ट्रक्चर उन्होंने सोलह पॉइंट बावन में लिख रखा है, यही है, ठीक है, यही है सल्फर ऑक्सीजन, मतलब कि इधर रेजोनेंस रहेगा, है ना, ये ऑब्वियसली ये रेजोनेंस रहेगा यहाँ पर इसके साथ, तो यहाँ पर एक लोन पेयर आप आ, समझोगे इसके पास है ही, ठीक है। यहाँ पर ये एक डबल बॉन्ड होगा और एक सिंगल बॉन्ड होगा, तो एक लोन पेयर यहाँ पर होगा, तो ये आपको ध्यान रखना है। डाईथायोनिट ये होता है और थायोनेट होता है एस टू ओ सिक्स, और जो थायोनिट होता है, थायोनिट जो होता है वो होता है S two O four two negative, S two O four two negative. आइए क्वेश्चन पढ़ते हैं। द करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है। दोनों के पास सल्फर सल्फर बॉन्ड है, बिल्कुल है जी, दोनों के पास सल्फर सल्फर बॉन्ड है, कोई शक नहीं है। Both are diionic diionic ion, both are diionic ion. Oxidation state of sulphur plus three and plus five. Dithionite में, डाईथायोनिट में प्लस थ्री होगी, बिल्कुल भाई ये प्लस थ्री से निकल कर आया है, ये प्लस थ्री ही होगी, इसको आप प्लस थ्री ही रखोगे, ठीक है भाई। देखो प्लस वन यहाँ से आएगी और प्लस टू वहां से आएगी, तो प्लस थ्री सिमिलरली यहाँ पर ही। और अगर हम बात करें डाईथायोनेट का, तो डाईथायोनेट कहाँ से निकल कर आया है, वो थायोनिक एसिड से निकल कर आया है, तो यहाँ पर इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होगी, प्लस फाइव होगी। ये कटेगा, इधर से प्लस वन आएगा, ये कटेगा, इधर से प्लस टू आएगा, ये कटेगा, प्लस टू आएगा, और इधर से सल्फर सल्फर में जीरो ही आएगा, तो प्लस फाइव यहाँ पर होगी। ये बिल्कुल ठीक बात है, ठीक है। तो ये भी आपकी स्टेटमेंट क्या हो गई है, ठीक हो गई है। सल्फर इन डाईथायोनेट, सल्फर जो है डाईथायोनेट में उसके पास लोन पेयर है, डाईथायोनेट में कोई लोन पेयर नहीं है, तो ये स्टेटमेंट क्या हो गई है, गलत हो गई है। डी स्टेटमेंट ठीक है। अगर अच्छे से पढ़कर जाओगे, थोड़ा सा रिवाइज वगैरह करके जाओगे तो ये क्वेश्चन अटेम्प्ट करने में आसानी होगी, इतनी ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी, ठीक है, इतनी ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी।
आइए आगे बात कर लेते हैं। ये क्वेश्चन है, हाँ इससे भी ये इसलिए लाया गया हूँ क्योंकि फॉस्फाजीन से क्वेश्चन आए हुए हैं, आते हैं, तो थोड़ा सा इसको देख लेना, स्ट्रक्चर कैसा होता है बस वो मुझे आपको बताना है। N three F P three F six, ठीक है, the geometry around nitrogen phosphorus respectively. कोई कंफ्यूजन ना रखना कि दोबारा कभी आ सकता है या नहीं आ सकता। सिंपल सा क्वेश्चन था ये, बिल्कुल सिंपल सा था, मगर बहुत कंफ्यूजन के कारण ये कई लोगों ने सही किया, कई लोगों ने नहीं किया, है ना। मगर इसको आप आराम से सही कर सकते हो, ठीक है, आराम से सही कर सकते हो। ये इस तरीके से यहाँ पर रहता है, ठीक है, इस तरीके से यहाँ पर रहता है। जो हेलोजेंस लगे होते हैं वो यहाँ पर इस तरीके से लगे हुए होते हैं, ठीक है, ये इधर फॉस्फोरस पे लगे हुए होते हैं, याद रखना, क्लोरीन पे, नाइट्रोजन पे कुछ नहीं लगा हुआ होता। ये उसका स्ट्रक्चर होता है। <clears throat> अगर यहाँ पर चाहे क्लोरीन आए चाहे ब्रोमीन आए, वो हम हमेशा ही आप क्या कहोगे किस पे लगा होगा, फॉस्फोरस पे लगा होगा, ठीक है, नाइट्रोजन पे नहीं लगा हुआ होता, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना। और अगर इसकी सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन आपको करवानी है तो मैंने कहा ना कि ये न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन देता है, ध्यान रख लेना, ध्यान रख लेना भैया। ये एक चीज़ मैं लिख देता हूँ यहाँ पर, बेंजीन जो है वो क्या देता है, बेंजीन देता है इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन। बोराजीन जो है, बोराजीन जो है वो देता है क्या, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन, ठीक है, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन मतलब वो सब्स्टिट्यूट नहीं करेगा, ऐड करवाएगा। और फॉस्फाजीन जो होते हैं, फॉस्फाजीन जो होते हैं वो क्या करते हैं, वो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन करते हैं। तो यहाँ पर अगर इसको कोई क्लोरीन आएगा तो ये रिप्लेस हो जाएगा। बात हमारी अभी वो है ही नहीं, हमें सिर्फ इसकी ज्योमेट्री बतानी है। तो स्टेरिक नंबर निकालना पड़ेगा। ये फॉस्फोरस है, फॉस्फोरस को यहाँ ले आओ, इसका स्टेरिक नंबर कितना है भाई, एक दो तीन चार, चार सिग्मा, पाई को तो हम गिनेंगे नहीं, तो स्टेरिक नंबर कितना हो गया, चार सिग्मा हो गया, यानी कि फोर। लोन पेयर क्या हो सकते हैं भाई, लोन पेयर होंगे कैसे, पांच वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, पांच यूज हैं तो लोन पेयर होंगे ही नहीं, यानी कि एस पी थ्री हो गया, एस पी थ्री यहाँ पर हो गया। तो ये आ, अगर हम यहाँ पर बात करें तो इसकी जो ज्योमेट्री आएगी, ज्योमेट्री की अगर हम बात करें तो फॉस्फोरस के अराउंड जो ज्योमेट्री होगी वो टेट्राहेड्रल होगी, कोई पिरामिडल विरामिडल की अभी देखने मत लगना, टेट्राहेड्रल होगी। फिर हम बात करें नाइट्रोजन की, नाइट्रोजन का स्टेरिक नंबर भाई देखो भाई, नाइट्रोजन का स्टेरिक नंबर यहाँ पर अगर इधर ले लें, इस वाले का देख लो, सारे सेम ही है। इसका स्टेरिक नंबर अगर हम देख रहे हैं एक सिग्मा दो सिग्मा, तो दो नहीं है। अब नाइट्रोजन के पास लोन पेयर है, हाँ भाई, पांच वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं, एक ये ले गया, दो ये ले गया, बच्चे तीन हो गए खत्म, दो बचे तो दो ये रहे लोन पेयर, तो दो सिग्मा प्लस एक लोन पेयर यानी कि ये कितना रहा, तीन रहा, और ये एस पी टू बताएगा, और ट्राइगोनल प्लेनर यहाँ पर ये होगा, क्या होगा, trigonal planar, geometry trigonal planar है, ठीक है, शेप बेंट है वो दिख रही है। तो नाइट्रोजन पहले पूछा है तो नाइट्रोजन की प्लेनर, तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा।
तो इसका सेकंड आपके पास हो जाएगा, ठीक है। तो आ सकता है भाई, फोस्फाजीन इंपॉर्टेंट है। आइए देखते हैं नेक्स्ट हमारा क्या है। नेक्स्ट हमारा ये गेट का कंबाइंड क्वेश्चन है, the reaction of ammonium chloride. हाँ ठीक है, ये एक एक्स है और फॉर्मूला ऑफ एक्स बाद में आपको फिर एक्स के बाद आपसे पूछा था कि कि कौन सी रिएक्शंस इसमें पॉसिबल है या नहीं है। तो ये चीज़ें पहले भी आई हुई है, तो इसको आप एक बार देख सकते हो, दो बार आया हुआ है ये पेपर में। देखो क्या कहता है, the reaction of ammonium chloride with B C L three, ठीक है। देखिएगा भाई, यहाँ पर अगर मैं ले रहा हूँ अमोनियम क्लोराइड ले रहा हूँ, N H four C L ले रहा हूँ, उसको मैं अगर बी सी एल थ्री से ट्रीट कर रहा हूँ तो यहाँ पर आपका क्या बनता है, बी थ्री एन थ्री और H three and C L three आपके पास बनता है, ठीक है। ये आपके पास बनता है B three N three H three और सी एल थ्री आपके पास बनता है अगर हम इसको ट्रीट करते हैं, लगभग ये डेढ़ सौ डिग्री सेल्सियस के आसपास होता है, ठीक है। ये आपका बोराजीन नहीं होता, ठीक है, ये आपका बोराजीन नहीं होता, ठीक है। इधर अब इसको आप फर्दर किसी रिड्यूसिंग एजेंट से ट्रीट करोगे, चाहे वो एन ए बी एच फोर हो चाहे वो L I L H four हो, तब जाकर आपका क्लोरीन रिप्लेस होकर हाइड्रोजन वहां पर आ जाएगा और वहां पर क्या बन जाएगा, B three N three H six यहाँ पर बन जाएगा, ठीक है। तो ये कुछ इस तरीके से रहता है। बोरोन है, यहाँ पर नाइट्रोजन है, ये बोरोन है, ये नाइट्रोजन है, ये बोरोन है, ये नाइट्रोजन है और ये बोरोन है, ठीक है। इधर इस तरीके से ये रहेगा, hydrogen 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 और हाइड्रोजन। पहले अगर हम बात करें B three N three H जो हमारा था, अगर हम उसकी बात कर रहे हैं B three N three H six की अगर हम बात करते हैं, ठीक है, बी सी एल थ्री के साथ रिएक्ट किया, ठीक है, बी सी एल थ्री के साथ रिएक्ट किया, आपका B three N three H six C L three बन गया, और फिर उससे आपका क्या बन जाएगा, उससे आपका बन जाएगा B three N three H six आपका बन जाएगा, कुछ इस तरीके से। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब इसमें कई चीज़ें हो सकती हैं। एक चीज़ ध्यान रखना, अगर हम बी टू एच सिक्स को रिएक्ट करवाते हैं, अगर हम बी टू एच सिक्स को रिएक्ट करवाते हैं, बोराजीन की प्रिपरेशन दो तरीके से होती है, एक तो ये मेथड गया, और बी टू एच सिक्स को अगर आप N H, N H four C L से रिएक्ट करवाते हो तब आपका सीधा ही बोराजीन बन जाता है, B three N three H six बन जाता है, ये बात ध्यान रखना। मगर यहाँ पर इसने बी सी एल थ्री से करवाया है तो हमारा पहले स्टेप पर नहीं बनेगा, उसका फर्दर ट्रीटमेंट करेंगे तब हमारा बोराजीन बन जाएगा, ये बात ध्यान रखना। तो ये आंसर तो यहाँ पर ये हो गया। अब ये बोराजीन फर्दर कई रिएक्शन यहाँ पर इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन यहाँ पर शो करता है, ठीक है। ये आपने यहाँ पर बना दिया क्या, बोरोन है, यहाँ पर नाइट्रोजन है, यहाँ पर बोरोन है, यहाँ पर नाइट्रोजन है, यहाँ पर बोरोन है और यहाँ पर नाइट्रोजन है, ठीक है। इस तरीके से आपने यहाँ पर लिया, ये हाइड्रोजन हो गया, ये इधर हाइड्रोजन हो गया, इधर हाइड्रोजन हो गया और इधर हाइड्रोजन, इधर हाइड्रोजन, इधर हाइड्रोजन, ठीक है। अब एक चीज़ समझना, यहाँ पर क्या होता है, नाइट्रोजन के ऊपर कौन सी डेंसिटी होती है, नेगेटिव, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है। तो ये इस देखो, कई लोगों को लग सकता है कि नाइट्रोजन बोरोन में इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहा है, बोरोन के वैकेंट ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहा है, तो ये पॉजिटिव रख के बैठेगा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, क्योंकि इसने डोनेट किया हुआ है। मगर ऐसा नहीं होता, ये डोनेट तो कर देता है, ये अपने डोनेट तो कर देता है उसके वैकेंट ऑर्बिटल में, और यहाँ पर पाई बॉन्ड तो बन जाता है, मगर नाइट्रोजन अपनी आदत है इसकी, इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है, तो ये खींचेगा उस बॉन्ड की इलेक्ट्रॉन डेंसिटी देने के बाद भी अपनी तरफ रखेगा, तो ये नेगेटिव होता है और यहाँ पर पॉजिटिव होता है। क्योंकि यहाँ पर दोनों ही चार्ज डेंसिटी आपको मिल रही होती है, तो ये इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन की बजाय ये एडिशन रिएक्शन यहाँ पर शो कर रहे होते हैं, है ना। बेंजीन आपका सब्स्टिट्यूशन करता है, ये एडिशन कर रहा होता है। जैसे यहाँ पर क्या होगा, अगर मान लो ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, तो पॉजिटिव वाला यहाँ पर, नेगेटिव वाला यहाँ पर, ठीक है, पॉजिटिव वाला यहाँ पर और नेगेटिव वाला आपका बोरोन के ऊपर जाएगा, और ये क्या बना देगा, ये बना देगा आपके पास बोरोन। ये जस्ट आपको इसमें थोड़ी सी एक्स्ट्रा ही बता, कुछ चीज़ें डिस्कस कर रहे हैं, है ना। क्वेश्चन आपका वो उधर तक ही था, ये इतना बन जाएगा। यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, बोरोन के ऊपर एच सी एल आएगा और इधर एच और एच आ जाएगा, इधर एच एच और सी एल आ जाएगा, इधर फिर एच और एच आ जाएगा, और फिर इधर एच और सी एल आ जाएगा, और इधर एच और एच आ जाएगा, ठीक है। ये आपका बन जाएगा क्या, इसे आप क्या कहोगे, इसे आप कहोगे B three N three H six और सी एल थ्री आप इसे कह दोगे, ठीक है। एच सिक्स नहीं भाई, एच कितना हो गया, एच नाइन हो गया, एच नाइन हो गया सी एल थ्री, ठीक है। अगर फर्दर इसको आप हीट करवाते हो, ठीक है, इसको आप हीट कराते हो तो यहाँ पर क्या निकलेगा, ये ध्यान रखना। इधर से अगर आप इसको हीट कराते हो तो ध्यान से सुनिएगा, यहाँ पर क्या क्या चीज़ निकलेगी, ये एच टू बाहर जाएगा, ठीक है। क्या होगा भैया, ये एच टू बाहर जाएगा। इसको आप एक काम करो, हाँ इसको आप इस तरीके से लिख लो। यहाँ पर आपने क्या लिखा, यहाँ पर आपने सी एल लिख लिया और यहाँ पर आपने एच लिख लिया, ठीक है। तो यहाँ पर तीन एच टू आपके बाहर चले जाएंगे, ये तीन एच टू आपके बाहर चले जाएंगे, माइनस थ्री एच टू ये कर देगा, और ये जो स्ट्रक्चर देगा, अब आपको स्ट्रक्चर देगा, तीन एच टू बाहर चले गए और अब आपको जो स्ट्रक्चर मिलेगा वो क्या मिलेगा, boron nitrogen, boron nitrogen, boron nitrogen, ये, ठीक है, ये स्ट्रक्चर मिलेगा। तो यहाँ पर ये क्लोरीन रहेगा बोरोन के पास, इसके पास हाइड्रोजन, इसके पास क्लोरीन, इसके पास हाइड्रोजन, इसके पास क्लोरीन और इसके पास हाइड्रोजन। इसे बोला जाता है B three N three H three और सी एल थ्री, ये यहाँ पर आपको मिल जाएगा। जो वाप, जो ये चीज़ मिली थी ना आपको, ये चीज़ मिली थी B three N three H three C L three, वो इस तरीके से भी मिलती है। अब इसके ऊपर फिर से आप रिडक्शन करवाओगे तो ये आपको फर्दर वो ही चीज़ दे देगा। ठीक है भाई, क्लियर है, ये एक चीज़ ध्यान रखना, ठीक है। तो यहाँ पर x क्या बना, x जो बना B three N three H six बना। अब इन्होंने x के बारे में कुछ चीज़ें पूछी हुई है, ठीक है। कंबाइंड क्वेश्चन था ये, गेट में ही था, कंबाइंड क्वेश्चन है कि जो भैया x है, है ना, जो x यानी कि यहाँ पर x क्या आया आपका निकल के, ये x आया है जी बोराजीन। ये जो x आया है इसका नाम क्या है, बोराजीन है। तो इसके बारे में कुछ चीज़ें उन्होंने पूछी है कि ये आइसोइलेक्ट्रॉनिक है, ये आइसोइलेक्ट्रॉनिक है बेंजीन के साथ। तो देखिएगा भाई बोराजीन जो होता है वो किस क्या होता है, वो B three N three H six होता है। तो इसके अगर आप इलेक्ट्रॉन निकालो, वैलेंस इलेक्ट्रॉन अगर आप इसके गिनो तो कितने होंगे, बोरोन तीन बोरोन है, तीन बोरोन, एक बोरोन के तीन होते हैं, तो नाइन यहाँ से आया, पंद्रह वहाँ से आया और छः वहाँ से आया, यानी कि ये कितना हो गया पंद्रह और पंद्रह, पंद्रह और पंद्रह तीस, तीस यहाँ पर हो गया। तो इसके तीस वैलेंस इलेक्ट्रॉन है। अगर हम इसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन गिन रहे हैं, इसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन अगर मैं गिन रहा हूँ तो यहाँ पर आपको तीस वैलेंस इलेक्ट्रॉन देखने को मिलेंगे B three N three H six. और यही चीज़ अगर मैं इसको यहाँ पर भी गिन लूँ, यहाँ पर भी गिन लूँ, सी सिक्स एच सिक्स को भी गिन लूँ, इधर मेरे पास क्या है, इधर मेरे पास क्या है, सी सिक्स एच सिक्स है, तो इसके भी अगर मैं गिन लूँ, एक कार्बन के चार होते हैं, चार इंटू छः प्लस छः, यहाँ पर चौबीस प्लस छः कितना आ गया तीस। तो सेम वैलेंस इलेक्ट्रॉन है तो आइसो इलेक्ट्रॉनिक तो ये है। तो ये स्टेटमेंट क्या हो गई, गलत हो गई। तो कौन कौन सा ऑप्शन चला गया आपका, आपका ऑप्शन ये चला गया, पहला गया, ये गया, ठीक है। X undergoes addition reaction with H C L. आपने अभी अभी देखा कि ये एच सी एल रिएक्शन, ये जो गई है, ये रिएक्शन जो हुई है, ये कौन सी रिएक्शन हुई है, ये एडिशन रिएक्शन हुई है। ये कौन सी रिएक्शन हुई है जी, एडिशन रिएक्शन यहाँ पर हुई है। ये कौन सी रिएक्शन हुई है, एडिशन रिएक्शन हुई है। बोराजीन ने क्या दिया है, एडिशन रिएक्शन दी, तो ये ठीक है, ठीक है, क्लियर है। तो सेकंड ऑप्शन आपका ठीक है। अब बात आती है कि थर्ड ऑप्शन ठीक है या नहीं है। फोर्थ भी गलत है। फोर्थ क्यों गलत है, क्योंकि ये पॉलीमराइजेशन यानी कि बोरोन जो B three N three H six है, B three N three H six को आप हाई ट्रीट करोगे, टेम्परेचर हाई टेम्परेचर लोगे, ना कि नब्बे डिग्री सेल्सियस, काफ़ी हाई टेम्परेचर आपको लेना पड़ेगा, है ना, तब जाके ये बोरोन नाइट्रोजन पॉलीमराइजेशन देता है, है ना। इसे आप बोलते हो बोरोन नाइट्राइड, इसे आप बोलते हो, जिसे क्या बोला जाता है, इनऑर्गेनिक ग्रेफाइट भी बोला जाता है, इनऑर्गेनिक ग्रेफाइट भी बोला जाता है, मगर वो बहुत हाई टेम्परेचर पे होता है, तो ये भी गलत है। अब देखो electrophilic substitution reaction on X is much faster, ये सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन नहीं देता, बोराजीन आपको सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन नहीं देता भैया, ये क्या देता है, एडिशन रिएक्शन देता है। तो सिर्फ सेकंड ऑप्शन सही है, यानी कि only two option, second option आपका क्या है जी, करेक्ट वाला आंसर है। ये बात ध्यान रखना, अपने जहन में रख लेना। क्लियर है, ओनली टू आपका यहाँ पर राइट आंसर है। क्लियर है, ये बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, इसमें ज़्यादा समय नहीं लेंगे। The ease of formation of the adduct, ऐसा क्वेश्चन दो बार आया हुआ है, दो बार पेपर में आया हुआ है, ध्यान रखना। जब भी अडक्ट यहाँ पर फॉर्मेशन हो, अडक्ट फॉर्म होता है लिविस बेस में, अडक्ट फॉर्म होता है लिविस बेस में और लिविस एसिड में, अडक्ट फॉर्म होता है लिविस बेस और लिविस एसिड में। तो जो ज़्यादा लिविस बेस है और जो ज़्यादा लिविस एसिड है वो अच्छा अडक्ट बनाएगा। लिविस बेस यहाँ पर एन एच थ्री रहेगा, तो लिविस एसिड जो भाई जो ज़्यादा गरीब और ज़्यादा अमीर जब मिलेंगे तभी एक अडक्ट अच्छा बनेगा। तो यहाँ पर अगर हम बात करें, यहाँ पर अगर हम बात करते हैं लिविस एसिड कौन ज़्यादा है, Lewis acid B B R three ज़्यादा है, बी बी आर थ्री की लिविस एसिडिटी जाती है, then B C L three, then B F three, ये लिविस एसिड है, यानी कि यहाँ पर ये ऑप्शन सही हो जाएगा। क्यों है लिविस एसिड यहाँ पर ये ज़्यादा, क्योंकि यहाँ पर वेरी पुअर बैक बॉन्डिंग है, है ना। यहाँ पर हम कहेंगे वेरी वेरी पुअर, मतलब नेग्लिजिबल बैक बॉन्डिंग हम कहते हैं, very poor back bonding negligible कहते हैं, इसे आप अवॉइड कर सकते हो क्योंकि सेकंड और सेकंड और फोर्थ पीरियड के बीच में, तो यहाँ पर हम वेरी पुअर बैक बॉन्डिंग हम कहते हैं, ठीक है। वो बैक बॉन्डिंग के कारण इसकी इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी दूर नहीं हो पाती, तो ये ज़्यादा लिविस एसिड माना जाता है। बोलो जी हाँ और ना, क्लियर है। चलिए आगे चलते हैं। आ, ये भी आई थिंक सिंपल सा ही क्वेश्चन है। The reaction of BCl, ये क्योंकि बहुत बार आए हुए हैं इसलिए आपको पहले ही बताया था, मैंने करके ही दिखा दिया था। Reaction of BCl3 with this product A reduction by the B, B reacting with HCl give C, C which is C पूछा है आपसे, यानी कि इसने क्या पूछा है आपसे, पूछा है यहाँ पर BCl3 था, यहाँ पर NH4Cl था और यहाँ पर बना A, A को आपने NaBH4 में ट्रीट किया, वो बना वहाँ पर B, B को आप क्या कर रहे हो HCl से ट्रीट कर रहे हो, C बना, C क्या है ये आपसे पूछा गया है, C क्या है आपसे ये बात पूछी गई है। तो भैया पहली बात ध्यान रख लेना, BCl3 के साथ आप बनाओगे तब नहीं बनेगा, तो B3N3 क्या बनता है, B three N three, B three N three H six बनता है, ठीक है, sorry B three N three क्या लिख रहे हैं, B three N three H three C L three बनता है अगर आप बी सी एल थ्री और एन एच फोर सी एल को ट्रीट करो। मगर आप बी टू एच सिक्स, आप क्या करोगे, बी टू एच सिक्स को ट्रीट कर रहे हो, अगर आप बी टू एच सिक्स को ट्रीट कर रहे हो एन एच फोर सी एल के साथ, तो ध्यान रखना आपको बोराजीन ही मिल जाता है भैया। और इसके साथ यहाँ पर ट्रीट करोगे बी को, तो बी आपको क्या मिलेगा, यहाँ पर बोराजीन यहाँ पर मिल जाएगा, जिसका नाम क्या होगा, बी टू B three N three H six. B three N three H six में अभी अभी आपने एच सी एल के साथ रिएक्शन देखी है, एच सी एल के साथ रिएक्शन देखी है, और एच सी एल के साथ रिएक्शन देखने के बाद आपका क्या बना था, B three H nine H C L three बना था। उसको हीट किया तो कुछ और बना, मगर यहाँ पर हीट का कोई बात नहीं किया है आई थिंक, है ना। उसने सिर्फ कहा है अब product B upon reacted with H C L, वो सी देगा, और तो सी ये क्या है, ये है B three N three H nine और सी एल थ्री। तो आपका पहला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा। ये आ सकता है भैया, है ना, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट या मोस्ट आस्क्ड टॉपिक में से क्वेश्चन है, सारे ही जो जो पूछे गए हैं वो। गेट के क्वेश्चन थोड़े से आ, हमेशा से ही कॉन्सेप्चुअल रहे हैं, मतलब कि कॉन्सेप्चुअल इन द सेंस कि वहाँ वहाँ पर थोड़ा सा लॉजिक लगा रहे होंगे, तो यहाँ पर ये चीज़ें यहाँ पर लगती है, ठीक है। आइए समझते हैं द फर्स्ट आयोनाइजेशन पोटेंशियल। यहाँ पर अगर हम बात करें first ionization potential M G, aluminium, phosphorus and sulphur की अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो इसका क्या होगा। देखो भाई, अगर यहाँ पर आप इनकी आयोनाइजेशन पोटेंशियल यहाँ पर लिख रहे हो तो एक चीज़ ध्यान रखना भाई, ये क्या है, है ना, Mg है, इससे पहले बेरिलियम आता है, ठीक है, यहाँ पर एल्यूमिनियम है तो बोरोन आता है, ठीक है, यहाँ पर फॉस्फोरस है तो नाइट्रोजन आता है, सल्फर है तो ऑक्सीजन आता है, ठीक है। तो इनकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगी, एन एस टू होगी, इसकी होगी एन एस टू, या फिर आप इसको ऐसे लिख दो, इसकी होगी थ्री एस टू, इसकी होगी three S two three P one, और इसकी होगी क्या, three S two three P three, क्योंकि कार्बन भी आएगा, है ना, आ, कार्बन भी आएगा बीच में, और इसकी होगी three S two three P four. आपको पता होना चाहिए कि भाई ये जो है ये एक हाफ फील्ड इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है। ये क्या है भैया, हाफ फील्ड इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है। तो हाफ फील्ड इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अगर ये है, हाफ फील्ड इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अगर ये है, तो इसके पास है ना, इसमें से इलेक्ट्रॉन निकालना क्या हो जाएगा, डिफिकल्ट हो जाएगा। तो ये फॉस्फोरस ऊपर वाला चाहे आप मिटा दो, ये ऊपर वाला आप मिटा दो, क्योंकि ऊपर वाले में भी यही लॉजिक लग रहे होते हैं, इसलिए रिलेट करवाने की कोशिश की थी। फॉस्फोरस क्या है, सल्फर को हरा देगी, यानी कि फॉस्फोरस की ज्यादा आएगी सल्फर से, ठीक है। अब Mg क्या है, ये थ्री एस टू है, यहां पर भी क्या है, ये थ्री एस टू है। अगर आप इसको देख रहे हो ये थ्री एस टू है, तो थ्री एस टू में इधर क्या होगा, ये भी एक स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है, इसे आप क्या कहोगे, फुल्ली फिल्ड सबशेल आप इसको कहोगे। क्या कहोगे जी आप इसको, फुल्ली फिल्ड सबशेल आप इसको कहोगे। ये किसको हरा देगी, ये एल्यूमिनियम को हरा देगी, ठीक है। तो यहाँ पर आपके पास जाएगा एल्यूमिनियम की सबसे कम, देन एमजी की, देन सल्फर की, देन फॉस्फोरस की। ध्यान से देख लीजिएगा, ये ऐसे क्वेश्चन आए हुए हैं, आ भी सकते हैं। मैग्नीशियम, अब आप कहो कि भाई मैग्नीशियम की तो बहुत ज़्यादा स्टेबल दिख रही है सर, एक काम करो इसको सबसे ही हरा दो। आप एक काम करो इसको सल्फर से भी आगे ले जाओ, वो नहीं है भाई, है ना, क्योंकि एक जेड इफेक्टिव वाला रूल भी होता है कि जेड इफेक्टिव यहाँ से यहाँ बढ़ रहा होता है तो आयोनाइजेशन पोटेंशियल बढ़ेगा, तो वो अपने से साथ वाले को हरा देती है मगर सबको नहीं हरा पाती। तो यहाँ पर थर्ड ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। क्लियर है भाई। उसके बाद ये क्वेश्चन है, ये इसलिए लाया हूं क्योंकि ये इसके दो क्वेश्चन आए हुए हैं, एक अभी भी एक और क्वेश्चन भी आया हुआ है इसका, वो भी लाया हूं या नहीं लाया भाई, एक और क्वेश्चन भी आया था इसका, है ना, एक अभी आया था हाल ही में, वो भी मैं आपसे पूछ लूंगा, ठीक है। ये देखो भाई, ये रिएक्शन कह रहा है in a specific reaction hexa chlorocyclo triphosphazene, ठीक है, N three P three C L कहना चाह रहे हैं, मतलब N three P three C L क्या हुआ, रिएक्शन करी है मेटल फ्लोराइड से, तो आपका ये चीज़ें बनी N three P three C L five जिसको वन कहा, N three P three C L four F two जिसको टू कहा, एफ थ्री जिसको थ्री कहा, और ये बना आपका। तो इसमें आपसे कहा कि कौन आइसोमेरिक प्रोडक्ट आपको देगा, तो इधर क्या आपको लॉजिक लगाना है, एक जो क्वेश्चन और बता रहा हूँ वो अभी मैं करवाऊंगा, मैं ही करवाऊंगा वो, मगर अभी इसके पास क्या लॉजिक लगेगा यहाँ पर अगर आप देखें, देखो भाई एन थ्री पी थ्री, एक चीज़ ये चाहे आप याद ही रख लो, है ना, ये चीज़ें याद ही रख लो, N three P three C L six है, अगर आप उसमें से N three P three C L five करते हो और एक कोई ग्रुप लेकर आते हो, ठीक है, एक ये होगा, दूसरा होगा आप क्या करोगे N three P three C L four रहोगे और दूसरा दो ग्रुप ले आओगे, ठीक है, तीसरी केस आप ये लेकर आओगे N three P three N three P three C L three और तीन ग्रुप लेकर आओगे, और फोर्थ केस क्या लोगे आप N three P three C L four और सॉरी क्लोरीन दो लोगे और ग्रुप चार ले आओगे, और तीसरा केस आप लोगे N three P three C L one और चार ग्रुप पांच ग्रुप आप लेकर आओगे। तो ध्यान रखना ये आपको एक ही आइसोमर देगा, ये तीन देगा, ये तीन देगा, ये तीन देगा और ये वापस से क्या देगा, एक देगा। तो यही चीज यहाँ पर इन्होंने पूछी है, यही चीज आपको यहाँ पर पूछी है। तो अब एक बार इसका आंसर बताओ, और जो मैं दूसरा क्वेश्चन कह रहा हूँ वो मैं एक बार देख लेता हूँ कौन सा है।
हम्म, दूसरा क्वेश्चन आपका है एन, अच्छा एक रिएक्शन है वो, वो भी आई हुई है पेपर में, हाँ वो भी आई हुई है, वो भी नेट की ही है, इसके बाद करेंगे वो, ठीक है। वो ये रिएक्शन है आपकी, वो रिएक्शन है आपकी ये वाली, इसको एक बार रहने दो, ये तो हमने कर लिया। ये रिएक्शन थी आपकी N three P three C L six था, ठीक है, N three P three C L six था, और उसने कहा कि मैं छः H N M E two से ट्रीट कर रहा हूँ, तो मुझे जो बना है वो बना है N three P three C L six, N three P three C L three बना है, और एन एम ई टू का प्राइस बना है, इसे हमने कहा है ए। तो आप मुझे बताओ यहाँ पर आपका ये भी बना है three M E two N H और डॉट एच सी एल, तो आप मुझे ए के आइसोमेरिक प्रोडक्ट आपको बताने थे, ठीक है। तो अब इसमें पहले इसका आंसर करेंगे। देखो भाई इसमें से कौन कौन आइसोमर देगा, जिसके पास एक है, एक ग्रुप वाला अकेला ही रहता है। भाई आपका जुड़वा तब होगा ना जब आपके अलावा कोई और है, आप अपने ही जुड़वा थोड़ी ना हो। सर मैं अपना ही जुड़वा हो गया, अरे आप अपने, आपका आइसोमर तब होगा ना जब एक से ज्यादा चीज होगी, तो ये तो आइसोमेरिक प्रोडक्ट नहीं देगा, और सिमिलरली ये फाइव वाला भी नहीं देगा, है ना, क्योंकि ये एक ही चीज है भाई, वहां पर पांच क्लोरीन है तो वहां पर पांच फ्लोरीन है, तो प्रोडक्ट तो एक जैसे ही होंगे। जैसे यहाँ पर पांच ग्रुप ले हैं और एक क्लोरीन है, यहाँ पर पांच क्लोरीन और एक ग्रुप है, तो ये एक एक ही देगा। बाकी इसके आइसोमेरिक प्रोडक्ट होंगे, इसके होंगे और इसके भी होंगे, ठीक है। आंसर क्या आ जाएगा आपका सेकंड, यानी कि टू थ्री फोर, यानी कि बी सी डी आपका राइट आंसर आ जाएगा। और इसके आइसोमेरिक प्रोडक्ट पूछे थे आपसे, यहाँ पर आपसे इसके आइसोमेरिक प्रोडक्ट वो ऑलरेडी पूछ चुका है, आइसोमेरिक प्रोडक्ट इसके पूछ चुका है, तो इसके आइसोमेरिक प्रोडक्ट यहाँ पर कितने आएंगे, तीन आएंगे, ठीक है, तीन आइसोमेरिक प्रोडक्ट आएंगे, तीन आंसर था, दो चार तीन पाँच आंसर था, तो तीन आपका इसका आंसर हो जाएगा। क्लियर है भाई? बोलो जी, कोई दिक्कत? एक ये क्वेश्चन पी फोर एस थ्री में भी आए हुए हैं, इसके प्लीज़ ध्यान रख जाना। जैसे इसका फॉस्फोरस के सल्फाइड्स पढ़ जाना भैया एक बारी, फॉस्फोरस के सल्फाइड जरूर पढ़ जाना, फॉस्फोरस के ऑक्साइड जरूर पढ़ जाना, बहुत इंपॉर्टेंट है। फॉस्फोर हर मतलब ये लगा लो हर एक नेट में आ, किसी ना किसी में सल और आता है इसका क्वेश्चन, और आसानी से अटेम्प्ट होता है, कोई ऐसी बड़ी बात नहीं होती, आसानी से क्वेश्चन वो अटेम्प्ट होता है। जैसे अगर हम बात करें पी फोर एस थ्री के बारे में, पी फोर एस थ्री के बारे में हम बात करते हैं, तो ये मेरे पास क्या है, फॉस्फोरस है, इस तरीके से इसका स्ट्रक्चर रहता है, फॉस्फोरस, यहाँ पर फॉस्फोरस और यहाँ पर, ठीक है, ये इधर और ये इधर, ठीक है। यहाँ पर सल्फर कहाँ बैठा दिया, तीन सल्फर जो बैठते हैं वो यहाँ पर बैठते हैं। दो तीन बार क्वेश्चन आ चुका है भैया इसके, ठीक है, तो थोड़ा सा देख लेना। The number of P S bond, P S bond कितने हैं और पीपी बॉन्ड कितने हैं। पीपी बॉन्ड मुझे क्लियरली दिख रहा है, एक पीपी बॉन्ड ये रहा, पीपी बॉन्ड एक ये रहा, एक ये रहा, एक ये रहा, इस बाकी में तो बी आपका एस आ चुका है। तो पीपी बॉन्ड तो कितने हैं भैया, तीन है, ठीक है। बाद में पीपी पूछा है तो ये दोनों गए। पीएस बॉन्ड कितने हैं, पीएस बॉन्ड, तो पीएस बॉन्ड भैया एक, वन, टू, थ्री, ये फोर, फाइव, सिक्स, तो ये कितने हैं, सिक्स एंड थ्री, ठीक है। तो ये कुछ क्वेश्चंस हमने डिस्कस किए हैं, ठीक है। तो फिर भी मैं आपको एक बार सजेस्ट कर देता हूँ भाई कि टॉपिक्स किस तरीके से लेके जाने हैं ना। टॉपिक्स एक बार मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले इनर्ट पेयर इफेक्ट, ठीक है, ये सारे टॉपिक कोई भी नहीं छोड़ने हैं। इनर्ट पेयर इफेक्ट, या फिर हम इधर से ले लेते हैं फजान रूल, ठीक है, फजान रूल केमिकल बॉन्डिंग में आ जाता है वैसे तो ये। डाइपोल मोमेंट, ठीक है, डाइपोल मोमेंट यहाँ पर, ठीक है, इनर्ट पेयर इफेक्ट हो गया। फिर उसके बाद आपके पास ऑक्सो एसिड, ऑक्सो एसिड आपको देखने हैं, ठीक है, आपको बैक बॉन्डिंग देखना है, ठीक है, आपको बैक बॉन्डिंग देखना है, क्लियर है। उसके बाद आपके पास क्या देखना है, आपको ब्रिज बॉन्डिंग देखना है, बैक बॉन्डिंग देखना है, ब्रिज बॉन्डिंग यहाँ पर देखना है, क्लियर है। फिर आपको फैमिलीज शुरू कर देनी है, जैसे बोरोन्स में आपको डाइबोरेन देखना है अच्छे से, आपको बोराजीन देखना है अच्छे से, ठीक है, बोराजीन को समझना है, आपको बोरोन नाइट्राइड समझना है, बोरोन नाइट्राइड को आपको समझना है। उसके बाद अगर हम बात करें आपको कार्बाइड्स देखने हैं, कार्बाइड्स देखने हैं, सिलिकेट्स देखने हैं आपको, ठीक है। इस तरीके से कॉन्सेप्ट वाइज जाइए। फॉस्फाजीन आपको देखना है, फॉस्फोरस में, फॉस्फोरस के ऑक्साइड, नाइट्रोजन के ऑक्साइड, ये सब आपको देखना है। सल्फर में सल्फाजीन देखना है आपको, सल्फर के ऑक्साइड और सल्फर के एलोट्रोप्स वगैरह ये सब देखना है। देन फॉस्फोरस वगैरह के इनके हेलाइड्स भी देखने हैं। तो कॉन्सेप्ट से जाओगे तो ज़्यादा फ़ायदा रहेगा रेदर देन एक एक चीज़ याद करने, मतलब रिएक्शंस, जैसे कि भाई फॉस्फोरस की रिएक्शन याद करने के लिए उसमें जाओगे तो दिक्कत होएगी, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट से जाइए मेन ग्रुप, आपको अटेम्प्ट करने में ईजी रहेगा, ये बात ध्यान रखना, ठीक है जी। थैंक यू सो मच, अपना ध्यान रखिए, मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में।